Miniature button rose flower plant की केयर आप लोग कैसे करेंगे, आज का वीडियो होगा। देखिए, आप लोगों की बहुत ज़्यादा क्वेरी रहते हैं कि आपके miniature button rose flower चलते नहीं हैं और इसकी जो केयर है, केयर की टिप्स क्या होना चाहिए ये भी बताइए। कभी-कभी आप लोग कमेंट्स पासेस करते हो और रिक्वेस्ट भी करते रहते हैं। तो आज हमने सोचा मैं आप लोगों को कुछ टिप्स शेयर कर देता हूँ कि miniature button rose flower plant की केयर हम कैसे करेंगे। बहुत ज़्यादा फ्लावर खिलने वाले ये Rose flower plant है। देखिए, छोटे-छोटे फ्लावर खिलते हैं और ऑलमोस्ट सभी टिप्स में फ्लावर खिलते हैं। देखिए, इसमें भी फ्लावर खिलेंगे, ये भी फ्लावर खिल रहे हैं और कुछ टिप्स अभी बाकी है। इसमें फ्लावर खिल चुके हैं, किसी किसी में पूरे फ्लावर प्लांट भरकर फ्लावर खिलते हैं। ये Rose flower plant की अपडेट अभी मैंने कुछ दिन पहले ही दिया था, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा स्पाइडर माइट्स की अटैक हुआ था और हमने दो बार ओबेरॉन स्प्रे किया था। दो बार ओबेरॉन स्प्रे करने के बाद मेरे फ्लावर प्लांट से माइट्स तो चला गया, लेकिन जो निशान है, ये पत्ते के निशान तो जाएगा नहीं, हो तो ये पत्ते येलो होके झड़ जाएंगे। बहुत पत्ते इसकी येलो हो चुके थे, लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों को दिखाया था, और वो सब लीफ झड़ चुके हैं। अभी भी कुछ लीफ झड़ेंगे, लेकिन ये देखिए, ये जो न्यू लीफ है बहुत ही अच्छा फ्रेश लीफ है, इसमें कोई बीमारी नहीं है, तो ये लीफ नहीं झड़ेगा। सबसे पहले तो मैं बात करूंगा, आप गर्मी के टाइम फर्टिलाइजर देंगे या नहीं देंगे, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज में रहते हो आप लोग। हम पूरे साल खाना खाते हैं, प्लांट भी खाना खाते हैं और डेली खाते हैं, तो इसलिए डेली फर्टिलाइजर की रिक्वायर रहते हैं। तो हम सॉइल में हफ्ते में एक बार या हफ्ते में दो बार या डेली ऐसे करके फर्टिलाइजर देते रहते हैं। सॉइल मीडिया है तो सॉइल मीडिया में हम ये Rose flower plant को फर्टिलाइजर कैसे देते हैं, क्या देते हैं। गर्मी के टाइम भी आपको फर्टिलाइजर देते रहना है, इस बात को ध्यान रखिएगा। गर्मी है इसलिए आप फर्टिलाइजर नहीं देंगे तो नहीं चलेगा, आपकी Rose flower plant बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करेंगे आप अगर फर्टिलाइजर नहीं देंगे तो। तो फर्टिलाइजर में हम क्या-क्या देते हैं, ये फर्टिलाइजर मैं पहले शेयर कर देता हूँ और इसके बाद और भी कुछ टिप्स बताएंगे। इसमें पीजीआर, मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट देना है या नहीं देना है, या देना है तो कैसे देना है, किस टाइम देना है, सब चीज़ आप लोग पेशेंस रख के वीडियो देखिएगा। Green Garden हमेशा Green Garden की special rose mix fertilizer NPK one S two two S two two use करते हैं। सभी प्रकार की Rose flower plant के ऊपर यूज करते हैं, it means media में देते हैं। देखिए, तभी जाके इतने अच्छे अच्छे रिजल्ट आते हैं, इतने अच्छे अच्छे फ्लावर खिलते हैं। बहुत ही शानदार फ्लावर है। कैसे यूज करते हैं सब कुछ आप लोगों को बताते हैं। देखिए, मेरे Rose flower plant की सॉइल देखिए, मैं डेली दो टाइम पानी देते हैं और इसके बाद भी सॉइल देखिए ड्राई हो जाते हैं। मॉर्निंग में आके सॉइल ड्राई देखने लगता है, लेकिन अंदर कुछ मॉइस्चर बना रहता है। देखिए ऐसे टाइप की सॉइल आपका होना चाहिए। तो ऐसे टाइप की सॉइल आप कैसे तैयार करेंगे, मैं हर वीडियो में आप लोगों को बताते रहता हूँ। अभी फिर से एक बार दोहरा देता हूँ। सॉइल तैयार करने के लिए आपको 50% सैंड, 25% कंपोस्ट, 25% सॉइल लेना है और मिक्स करके अच्छा से सॉइल तैयार कर लेना है। ये 12 इंच की पॉट है। अभी कुछ दिन पहले ही मैंने इसका रिपोर्टिंग किया था। रिपोर्टिंग के बाद हमने फर्टिलाइजर दिए हैं NPK तेरह चालीस तेरह HAIFA कंपनी की फर्टिलाइजर हमने दिए हैं। NPK तेरह चालीस तेरह कितनी ग्राम? वन ग्राम। मेरे पास वन ग्राम मेजरमेंट के लिए देखिए स्पून है, बहुत ही छोटे स्पून है। इससे एक चम्मच ऐसे करके सॉइल के ऊपर दे के हम पानी डाल देते थे। हफ्ते में एक बार ह्यूमिक एसिड देते हैं, वन ग्राम ग्रानुल्स फॉर्म में है, ऐसे ही वन ग्राम एक लीटर पानी में मिला लेते हैं। और जितनी पानी की रिक्वायर, एक लीटर की रिक्वायर तो एक लीटर पूरा दीजिए, आधा लीटर की रिक्वायर तो आधा लीटर पूरा दीजिए। ऐसे करके हमने फर्टिलाइजर दिए हैं। पंद्रह दिन तक तो हमने दिए हैं बिल्कुल दो दिन अंतर से NPK तेरह चालीस तेरह। पंद्रह दिन बाद से green Garden यूज करते हैं। Green Garden की स्पेशल रोज मिक्स फर्टिलाइजर एक कैसे देना है, एक ग्राम लेना है। देखिए ये स्पून से एक ग्राम। अभी गर्मी की टाइम है तो आप लोग थोड़ा सा डोज कम करें, एक ग्राम देंगे तो आपको कोई भी नुकसान नहीं होगा। और नहीं तो जैसे कि आप हफ्ते में दो ग्राम दिया करते थे एक बार में, तीन दिन अंतर से दो ग्राम, ऐसा नहीं देंगे। आप क्या करेंगे, एक ग्राम करके आप एक दिन अंतर से दो दिन अंतर से दीजिए। एक ग्राम हमने फर्टिलाइजर दे दिए हैं और मैं जो फर्टिलाइजर देता हूँ एक ग्राम करके अभी गर्मी के टाइम एक दिन अंतर से देंगे, दो ग्राम करके नहीं देंगे। इसके बाद हम पानी डाल देंगे। देखिए पानी है, अच्छा से पानी डाल देंगे। फर्टिलाइजर जब भी देंगे, फर्टिलाइजर आप जब भी देंगे बहुत ही अच्छा से पानी डाल दीजिए। और इसके बाद हम सवारिंग कर लेंगे। ये फ्लावर प्लांट को बहुत अच्छे से नहला देंगे। तब क्या होगा, गर्मी की टाइम आप अगर फर्टिलाइजर देते हो तो आपके फ्लावर प्लांट में कोई भी नुकसान नहीं होता। आप अगर कम पानी देंगे, नहलाएंगे नहीं, सवारिंग नहीं करेंगे, तब आपकी फ्लावर प्लांट बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में आ सकते हैं, लीफ बर्न हो सकते हैं, आपकी प्लांट झुलस सकते हैं। और जैसे मैंने बताया, आप अगर ऐसे यूज करेंगे तो आपकी फ्लावर प्लांट 100% अच्छा रहेगा, टेम्परेचर 45 हो या 46 हो, नो प्रॉब्लम। और एक बात है दोस्तों, अभी आप लोग ग्रीन नेट लगा सकते हैं।
अभी आप लोग चाहते हैं तो आप लोग ग्रीन नेट लगा के ग्रीन नेट के नीचे ही रखिए आपके Rose flower plant या ओवरऑल सभी फ्लावर प्लांट। ये देखिए मेरे पास ग्रीन नेट लगाने का सेटअप बना हुआ है, लेकिन मैं ग्रीन नेट नहीं लगाऊंगा, लास्ट ईयर भी नहीं लगाए थे। इसके बदले में हमको थोड़ा सा पानी का मेंटेन ज़्यादा करना पड़ेगा। ग्रीन नेट हम नहीं लगाएंगे, आप लोग लगा लीजिए, नहीं तो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। ये मेरा Rose flower plant खुले आसमान के नीचे रखा हुआ है, ये आप लोग देख पा रहे हैं। अभी ये जो फर्टिलाइजर दिए हैं ये आप दो दिन अंतर से दीजिए, एक दिन अंतर से भी दे सकते हैं। एक दिन अंतर से नहीं दे सकते तो दो दिन अंतर से दीजिए। आप अगर जॉब करते हो या बिजनेस करते हो, आपके पास टाइम नहीं है, हफ्ते में एक बार टाइम मिलता है, तो पूरे गर्मी के टाइम आप एक बार दीजिए, लेकिन एक ग्राम करके दीजिए, इससे ज़्यादा नहीं देंगे। इसके बाद पीजीआर आपको जरूर स्प्रे करना है। पीजीआर अभी आप शाम के टाइम, जिस टाइम आधा घंटे के लिए धूप रहता हो, उस टाइम आप पीजीआर में मीराकुलान वन एम एल एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें। अगले हफ्ता सुपर सोनाटा वन एम एल एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें। शाम के टाइम जिस टाइम आधा घंटे की धूप रहते हैं उस टाइम स्प्रे करें। मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट भी स्प्रे करेंगे। मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट में आप लोग लीजिए Rexolin Cxk वन ग्राम एक लीटर पानी में मिला के आप स्प्रे करें, जबरदस्त रिजल्ट आएगा। गर्मी की टाइम अभी जितना अच्छा से पानी देंगे उतना ही अच्छा से आपकी Rose flower plant की ग्रोथ होगा, इस बात को आपको ध्यान रखना है। फंजीसाइड बहुत ज़्यादा रिक्वायर नहीं है, दस दिन अंतर से एक बार रिडोमिल गोल्ड दो ग्राम एक लीटर पानी में मिला के आप आपकी Rose flower plant के ऊपर स्प्रे करेंगे, चलेगा। लेकिन जितनी भी फॉलियर स्प्रे करेंगे सभी फॉलियर स्प्रे के साथ एक स्प्रेडर, सिलिकॉन बेस्ड स्प्रेडर आप जरूर मिला लीजिए। 0.5 ml पर लीटर वाटर डोज होता है। 15 लीटर की पंप में आप अगर मिलाएंगे तो 15 लीटर में 5 ml का डोज होगा, एक लीटर में 0.5 लीटर का डोज होगा। इस बात को आपको याद रखना है। ऐसे ही करके मैं भी केयर करता हूँ, आप भी ऐसे ही केयर करें, आपकी Rose flower plant में गर्मी में भी फ्लावर खिलेंगे और न्यू न्यू शूट्स भी निकल कर आएंगे, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। यही था आज का कुछ टिप्स। कुछ कुछ दोस्त बोलते हैं कि मेरे फ्लावर प्लांट में बहुत ज़्यादा डाईबैक आते हैं। डाईबैक आने का रीज़न सिर्फ रूट, आपने रिपोर्टिंग नहीं किया होगा, कुछ रूट्स ब्लैक कलर के हो गए होंगे, ब्लैक होने के बाद वो सड़ गए होंगे, इसलिए आपकी फ्लावर प्लांट में डाईबैक आते हैं। या आपके फ्लावर प्लांट की रूट जोन में पानी जमता है, वाटर स्टोर होते हैं, इसीलिए रूट खराब होते हैं और ऊपर डाइबैक आते हैं। तो सोच समझ के पानी दीजिए। गर्मी के टाइम आप पानी कैसे देंगे इसके ऊपर भी एक वीडियो बहुत जल्द मैं आप लोगों को शेयर करूंगा। उम्मीद करूंगा आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching.